Hi guys, this side watching educative vk. So यार आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Third Round के बारे में, क्योंकि बहुत सारा कन्फ्यूजन्स बहुत कोई को हो रहा है और लगातार कमेंट आ रहा था और मुझे डीएम भी आ रहा था। तो मैंने सोचा यार वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है। यार फेस्टिवल सीज़न चलिए रहा, आपको सबको पता है, इसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया कुछ थोड़ा सा दिन से, दो तीन दिन से, उसके लिए मैं सॉरी चाहता हूँ। ठीक है, मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ आप सबको, क्योंकि यार कंटिन्यू नहीं हो पाया, लेकिन मैंने जितना भी बनाना था, जितना इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना था wbjee के लिए, वो मैंने ऑलरेडी दे दिया है। बट अभी ज़रूरत था क्योंकि अभी है लास्ट राउंड और कल है सबका लास्ट डेट, क्योंकि कल है ट्वेंटी सेवन, सॉरी ट्वेंटी एट, आज है ट्वेंटी सेवन, और कल तक में ही कंप्लीट करना है जो आपका स्टेप्स है, है ना। तो इसके रिगार्डिंग बहुत सारा कन्फ्यूजन जो है इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा और Third Round का भी बात करूंगा, Third Round का अलॉटमेंट जो कि कल हो चुका है इन साइकिल वाला, क्योंकि Third Round तो पहले हो गया, इन साइकिल वाला बहुत को बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज भी मिला है, गवर्नमेंट कॉलेजेस भी मिले हैं, क्योंकि यार इस बार तो सीट फुलफिल करना ही था, है ना। तो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो के साथ बने रहो, अच्छा से देखो, और चैनल पे नया आया तो यहाँ से सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस मिलता ही रहे आगे आने वाले समय पे लिए, ठीक है। और अभी wbjee 2021 भी आने वाला, उसका नोटिफिकेशन भी आएगा और बहुत सारा हम लोग देखेंगे, स्ट्रेटजी वगैरह सब कुछ डिस्कस करेंगे अच्छा से। wbjee 2021 के लिए जो एस्पिरेंट्स हैं वो अच्छा से सब्सक्राइब करके रखो। साथ साथ जो कॉलेज स्टूडेंट्स अभी बनेंगे उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल है, क्योंकि आने वाले समय में मैं उनके लिए इंटर्नशिप ट्रेनिंग्स और बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स से रिलेटेड यार ये चैनल होने वाला है। तो कॉलेज स्टूडेंट के लिए फुली चैनल है, तो यार सब्सक्राइब करके रखो। और चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला बात ये होता है कि Third Round का अलॉटमेंट हो गया कल, तो जिसको जिसको कॉलेज यार जो भी मिला है अच्छा अच्छा कॉलेजेस, तो यार कमेंट करना ज़रूर कि कितने रैंक में क्या कॉलेजेस मिला है। अब आ जाते हैं थोड़ा हम लोग विलिंगनेस की बात करते हैं, जो सबका कन्फ्यूज़न हो रहा है कि भैया विलिंगनेस नहीं आ रहा है, किसी का विलिंगनेस शो नहीं हो रहा है, किसी को अपग्रेड एंड फ्रीज का शो नहीं हो रहा है, किसी को कुछ नहीं हो रहा है ऐसा। तो आपको पता है ये है इन साइकिल राउंड। क्या है इन साइकिल राउंड, मतलब ये तो Third Round आया, Third Round के बाद Third Round में आपको अपग्रेड वगैरह का ऑप्शन था, आराम से मिल गया था ना, कुछ समय नहीं आ रहा था फिर आ गया था, मैंने बोला था कि आप सब वेट करो यार आ जाएगा, बट अभी तो एक दिन पहले ही आया और अब, अब कल ही लास्ट डेट है, अभी तक कुछ ऑप्शंस नहीं शो हो रहा है, तो क्या करें। सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न है, सबको क्लैरिटी चाहिए कि भैया मेरा फ्रीज है, मुझे फ्रीज करना है, मुझे हटना है, है ना, ये सब कुछ। तो यार एक बात देख लो, ये है लास्ट राउंड। अब लास्ट राउंड के बाद कोई राउंड अभी तक wbjee ने अनाउंस नहीं किया है कि होगा, ठीक है, क्योंकि पहले बता दिया गया था कि हो सकता है कि और राउंड आगे बढ़े, अगर सीट वैकेंट रहा तो और आगे राउंड बढ़ भी सकता है, बट अभी तक कुछ ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया कि आगे राउंड बढ़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्लियर कर लो। उसके बाद बात यहाँ ये आते हैं कि अब क्या करें, कुछ ऑप्शन ही शो नहीं हो रहा है। तो यार देखो, ऑप्शन अगर आपका शो नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि ये है लास्ट राउंड और इन साइकिल, इसके बाद कोई राउंड नहीं है। तो अपग्रेड का जो ऑप्शन होता है, अपग्रेड वाला, वो तो हट ही चुका है। अपग्रेड करो वो किस पे, अगला राउंड ही नहीं है। बचता है दो ऑप्शन, या तो आपको एक्सेप्ट एंड फ्रीज, मीन्स आपको फ्रीज करके आपको कॉलेज जाना है, या तो वो नहीं करना है। दोनों ही ऑप्शन बचते हैं, या तो आपको कॉलेज मिल चुका होगा या तो नहीं। अब देखो, जो भी इस राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन्होंने पहले तो फ़ी पे किया ही होगा, थर्ड राउंड में ही चलो शुरू किया होगा जिन्होंने, जो पहले से आ रहे हैं उनका बात छोड़ो, जो भी है फ़ी तो पे किया ही होगा, उसके बाद ही इस राउंड पे आए हो, बिना फ़ी पे किए इस राउंड पे आएगा नहीं। तो कोई भी फ़ी हो सकता है, या तो फोर्टी थाउजेंड दिए हो या तो फाइव थाउजेंड दिए हो, कुछ भी हो सकता है, वो तो फ़ी कॉम्पेंसेट हो जाएगा, वो अलग बात है, बाद में आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, बट फ़ी तो पे किए। अब फ़ी के पे करने का बाद आपका अभी जो है अब दो ऑप्शन बचता है, या तो फ्रीज और या तो आपको हटना है। तो यार अगर आप अभी तक हो तो मीन्स आपका जो पैसा है जो आपने फ्रीज किया था, ठीक है, जो सॉरी मीन्स आपने अपग्रेड किया था, जो आपने पैसा दे दिया है, तो उसका अमाउंट जो भी रिस्पेक्टेड अमाउंट है, या तो फाइव थाउजेंड या तो फोर्टी थाउजेंड, वो आपके रिस्पेक्टेड कॉलेज में ट्रांसफ़र हो चुका है। आप अगर आपको ये सब नहीं मिल रहा, आपको अलॉटमेंट लेटर जरूर मिलेगा, ठीक है। आप वेट कर लो, ठीक है, वेट कर लो, क्योंकि यार wbjee का थोड़ा प्रॉब्लम होता है, किसी पे कुछ होता है, किसी में कुछ होता है, ऐसा बहुत बार हुआ है, तो यार थोड़ा वेट कर लो, ठीक है। लेकिन अलॉटमेंट लेटर जो है, आपको अलॉटमेंट लेटर का टैब मिलेगा, उससे डाउनलोड करना मत भूलना, क्योंकि उसके बिना आपका एडमिशन मीन्स होगा नहीं। ऐसा बहुत कोई को प्रॉब्लम हुआ, राउंड खत्म होने के बाद अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड नहीं करते हैं और बाद में परेशान होते हैं। तो अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर लेना याद से, ठीक है, दो तीन बार कर लेना, लेकिन कर जरूर लेना, ठीक है। आपको अलॉटमेंट लेटर मिल रहा है, इसका मतलब क्या है कि वो आपको जो अपग्रेड वाला है वो तो हट चुका है, मीन्स आपका फ्रीज जो आपको कॉलेज अलॉटेड है उसका लेटर आपको ऑलरेडी मिल चुका है, मीन्स आपका पैसा वहाँ ट्रांसफ़र हो चुका है, यही बात है। अब आपको उस कॉलेज में जाना है और एडमिशन करवाना है। अब बात यहाँ ये आता है, भैया मेरा फ्रीज है, मुझे फ्रीज करना है, भैया मुझे छोड़ना है, ये दो बात हो रहे होंगे, या तो फ्रीज करना है या तो मुझे छोड़ना है। तो जो फ्रीज करने वाला है वो कंफ्यूज है, भैया मेरा फ्रीज है कि नहीं है। तो यार तुम्हें अलॉटमेंट लेटर मिल चुका है, अलॉटमेंट लेटर में चेक करो तुम्हारा कॉलेज क्या दे रहा है, वहाँ पे कोई भी ऑप्शन दे रहा है अपग्रेड वगैरह का, देगा ही नहीं, मीन्स आपका कॉलेज अलॉट हो चुका है, वो फ्रीज्ड ही है। फ्रीज्ड क्या बोले, वो तो अलॉटेड हो चुका है, मीन्स अब भी फ्रीज और अपग्रेड का कोई सीन ही नहीं रहा, कहने का मतलब है एक टाइप से, ठीक है, ठीक। फिर भी वेट करके देखना, अगर आप, आप आगे जाकर अगर आपको ऑप्शन विलिंगनेस का मिले, बट विलिंगनेस का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है क्योंकि आपका अलॉटमेंट लेटर ऑलरेडी मिल चुका है। विलिंगनेस तब मिलता है जब आपका अलॉटमेंट लेटर एक्टिव नहीं होता। आपको याद होगा पहले से आप कभी भी काउंसलिंग कर रहे थे तो आप जब विलिंगनेस येस करते हो अपग्रेडेशन या तो नो करते हो फ्रीज, तब आपका अलॉटमेंट लेटर निकलता है। या तो अपग्रेड करोगे तो येस अपग्रेडेशन का अलॉटमेंट लेटर मिलेगा, फ्रीज करोगे तो फ्रीज का अलॉटमेंट लेटर मिलेगा। इस बार ऐसा नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि ये लास्ट राउंड है यार, यहाँ पे फ्रीज वगैरह कोई सीन ही नहीं है। आपको कॉलेज मिला, वो पैसा आपका ट्रांसफ़र हो चुका है उस कॉलेज पे। अब यहाँ बात आता है कि जो निकलने वाले, जो फ्रीज नहीं करना चाहते, जिन्हें कॉलेज पसंद नहीं है, वो चाहते हैं इससे हट जाना, वो क्या?
तो मैंने पहले भी विड्रॉल वाला बहुत सारा वीडियोस में बताया है, इस बार भी बता देता हूँ। अगर आप अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे तो नीचे में लिखा हुआ है the refer means the respected amount will be transfer to the respected colleges. For any withdrawal the candidate must contact or apply for the withdrawal to the college. In this regard, the WBJEE board is not responsible for any problems regarding to refund. इसके बारे में WBJEE ने क्लियरली बताया है कि अगर आप अभी तक आए हो, मीन्स आप अभी तक आते आते आपको अभी तक कॉलेज लेना था तभी आप आए हो, है ना, तो आपका ट्रांसफ़र पैसा हो चुका है। अगर आपको विड्रॉल करना है तो वहाँ पर रिपोर्ट करना नहीं है, ठीक है ना। रिपोर्ट करोगे तो वहाँ पे आपका एडमिशन होगा, मीन्स वहाँ जाके आप बोलो कि मुझे नहीं करना है, मुझे विड्रॉल करना है। अब उन पे डिपेंड करता है, वो आप कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस काट सकते हैं, कुछ भी होगा, क्योंकि इसके बारे में WBJEE ने पहले क्लियर किया, वो नहीं कर सकता है। विड्रॉवल का जो WBJEE के थ्रू था, जो पहले राउंड तक चला आ रहा था, वही तक सही था, ठीक है, क्योंकि अब हो चुका है ख़त्म राउंड, आज अब तो लास्ट है, तो अब राउंड ख़त्म हो गया। तो अब जिससे विड्रॉल करना है तो वो कॉलेज से जाके कांटेक्ट करेगा। इसके रिगार्डिंग मैंने प्रीवियस वीडियोज़ में पहले ही बता दिया है। और यार जो कंफ्यूज है भैया आगे का प्रोसेस क्या होगा, तो ये तो मैंने क्लियर कर दिया आपको क्या लेटर, अब आगे आपको लेटर लेके कहाँ जाना है और एडमिशन के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स थे उसके रिगार्डिंग ऑलरेडी वीडियोस है, ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में भी लिंक होगा, जाकर देख लेना, ठीक है। आई बटन में क्लिक करना, मिल जाएगा लिंक आपको, वीडियोज़ के लास्ट में प्रेफरेंस में मिल जाएगा वीडियोज़, ठीक है। जो है डायरेक्ट एडमिन, डायरेक्ट एडमिशन बोल रहा हूँ मैं, फिजिकल वेरिफिकेशन और WBJEE admission वाला वीडियो वो देख लेना कि उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है, सारा लेकर जाना। और अलॉटमेंट लेटर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसके बिना काम नहीं बनेगा। तो I hope सारा आपका कन्फ्यूज़न क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। तो टेंशन की बात नहीं है जिसे भी शो नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि आपका अलॉटमेंट लेटर सबसे बड़ा सबूत है यार, वो अपग्रेड वो फ्रीज को कोई मतलब नहीं है। तो जिसे अच्छा कॉलेज मिल चुका है जाकर जल्दी से एडमिशन करवाओ, और जिसे विड्रॉल करना है जाकर कांटेक्ट करो कॉलेज को विड्रॉल के लिए, क्योंकि WBJEE अब ख़त्म हो गया, उसका अब राउंड ख़त्म होने वाला है, तो अब राउंड ख़त्म कर देगा, ठीक है। अब बात करते हैं आगे का मॉपअप वगैरह ये सब का, तो उसके रिगार्डिंग मैं अलग से वीडियो में बनाऊँगा, इसके बाद आपको मिलेगा कि वो डिस्कस करूँगा कि क्या क्या चांसेस हैं मॉपअप वगैरह के, सब कुछ क्लियर करूँगा उस वीडियो में। तो इसलिए बोलता हूँ चैनल के साथ बने रहो, और चैनल पे नया है तो यार सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर दिया करो यार, बार बार बोलता हूँ कर दिया करो। और अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक करना, और डाउट्स रहता है तो कमेंट करना, और जो जो कॉलेजेस मिले हैं कमेंट करो कि डेटा मुझे पता भी चले यार कितने कितने अच्छा गया है कॉलेज, क्योंकि इस बार गवर्नमेंट कॉलेजेस भी मिले हैं बहुत कोई को, मीन्स पुरुलिया वगैरह अच्छा कॉलेज का तो सीट पहले ही फुलफिल हो चुका है। तो जो भी हो अच्छी बात है, सबको कॉलेज मिलना ही चाहिए था, जो लगे होंगे अच्छे से उन्हें कॉलेज मिला ही होगा, तो टेंशन की बात नहीं है। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर बार बार बोल रहा हूँ फिजिकल वेरिफिकेशन वाला देखना है तो एक बार देख लेना क्लिक करके लिंक में, आपको क्लियर हो जाएगा। चलो बाय।